नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MS Jadoun YouTube channel पर। दोस्तों सबसे पहले आपको ये बता दूं कि ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें। यदि आप इस वीडियो का गलत यूज करते हैं, इस ट्रिक का गलत यूज करते हैं तो उसकी जिम्मेदारी आपकी होगी, हमारे यूट्यूब चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इसलिए प्लीज इस वीडियो का आप किसी भी तरीके से गलत यूज ना करें।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास में ये रहा Mobile. अब मैं आपको बताने वाला हूं कि Mobile में sad ringtone आप कैसे लगा सकते हैं। हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, आप अपने Mobile के अंदर sad ringtone लगा सकते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री में। इसके लिए आपको कोई रिचार्ज या पैसा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बस फ्री में आप sad ringtone लगा सकते हैं। अब वो कैसे लगाएंगे ये मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगा। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी फटाफट से, और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप sad ringtone जरूर लिख दीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा। इतना सा काम करना है दोस्तों आपको बस। अब मैं आपको बता देता हूं कि sad ringtone कैसे लगाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर पर जाना होता है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको ऊपर सर्च पे यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको sad ringtone आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये लिखा हुआ है sad ringtone, ये आपको सर्च करना है। तो हम जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा, काफ़ी सारे ऐप भी दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको sad ringtone 2021 ये वाला ऐप आपको install कर लेना है अपने Mobile के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने ऑलरेडी इसको install कर रखा है टाइम बचाने के लिए, तो यहाँ पर मैं मुझे install करने की ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको वन मिलियन डाउनलोडिंग दिखाई दे रही होगी, जो कि दस लाख लोगों ने इसको डाउनलोड कर रखा है। और दोस्तों यहाँ पर रेटिंग 4.1 स्टार रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी रेटिंग है, 4.1 स्टार। तो दोस्तों अब इसको आप इस ऐप से आप ringtone कैसे लगा सकते हैं sad ringtone. तो दोस्तों हम इसको ओपन करेंगे। सबसे पहले हमको इसको ओपन करना होगा, तो हम सबसे पहले इसके ओपन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही ओपन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है allow sad ringtone to access your contact. तो हम यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं sad ringtone first, sad ringtone second, sad ringtone third, sad ringtone fourth. तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी रिंगटोन्स देखने को मिल जाती है यहाँ पर। तो आप यहाँ से चला भी सकते हैं। मैं आपको एक ringtone चला करके भी सुना देता हूँ।
तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर ringtone सुन सकते हैं। अब यदि आपको ringtone लगानी है तो कैसे क्या करना होगा, इसके लिए आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर थ्री डॉट्स आपको दिखाई दे रहा होगा, तो हम थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट ringtone लगानी है तो यहाँ पर इस पर क्लिक करना होगा। यदि आपको नोटिफिकेशन ringtone लगानी है तो यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड पर क्लिक कीजिएगा, और यदि अलार्म ringtone लगानी है तो अलार्म क्लॉक पर क्लिक कीजिएगा। और यदि किसी पर्टिकुलर नंबर पर ringtone लगानी है तो कॉन्टैक्ट पर क्लिक करके नंबर सेलेक्ट करके आप ringtone लगा सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप किसी भी Mobile के अंदर sad ringtone लगा सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।